कोवी शिल्ट टिके पर एक बहुत अच्छी खबर है और ये कहां का कानून है कि सिर्फ बुरी खबरे फैलाई जाए वो कोवीन एप इतना अच्छा नहीं चल रहा है वो एप पे करना है या पोल्टल में करना है थोड़ा कन्फ्यूजन है लोग सोच रहे हिंदी बेल्ट में इतने केसेस भी नहीं है तो क्यों कतार में खड़े रहें क्यों जहमेला करें क्यों अभी वैक्सिन टिका लगवाए लोग दूसरे लोगों का थोड़ा इंतजार करेंगे पहले आप पहले आप कर रहे हैं यह पहले आप पहले आप में ट्रेन छुट गई तो प्राब्लेम सिर्फ इतना ही है कि हम प्लाटफॉर्म पे नहीं हम पट्री पे खड़े हैं और वो ट्रेन हमारे तरफ आ रही है तो इस महामारी को भूलने की भूल हम ना करे अल्मोस मिट चुकी है लेकिन वैक्सिनेशन से पूरा मिटा सकते है यह अच्छी न्यूस क्या है कि उसका एफिकसी नंबर इंगलंड से आया है और बहुत ही अच्छा है जितना सोचा था उसे कई गुना अच्छा है मेरे काफी पढ़े लिखे दोस्त है इंडिया में और वो मतलब ज़्यादा समझदार नहीं है लेकिन पढ़े लिखे जरूर है वो थोड़े मायूस हो गए थे कि फाइजर का नंबर 95 है मॉडरना का 94.1 है तो हमें क्यों मजबूर किया जा रहा है कि 62 फीसद प्रभावी वैक्सिन को ले ले कोविशिल को मुझे इस बात पर मायूस ही आती है कि उन लोगों को इस बात पर मायूस ही आती है दुनिया में कई मुल्क ऐसे है कि जहां वो सपने बे भी सोच भी नहीं सकते कि कोई टीका कुछ हपतों में या कुछ महनों में या कुछ सालों में आएगा और भारत के पास दो-दो वैक्सिन है को एक्सिन तो आज प्राइम मिनिस्टर ने ले ली लेकिन उसका डेटा अभी तक हाथ में नहीं आया है तो मेरे जैसे लोग कुछ उसके बारे में टिपनी नहीं कर सकते कोवी शील तो इंडिया में भी मैनिफाक्चर कर रहे है ऑक्सफर्ड ने डिजाइन जरूर की है लेकिन उसका manufacturing तो इंडिया में हो रहा है तो अभी अपने हाथ में है तो ये अच्छी खबर क्या है कि देखो 62% प्रभावी है अगर 4 हपते बाद दूसरा dose दिया जाता है और ये पता नहीं था कि जिनकी उम्र ज़्यादा हो बुढ़ा तो उनको नहीं कहूंगा जिनकी उम्र ज़्यादा हो उन लोगों में ये टिका कैसा चलेगा फ्रांस तो कह रहा था कि जिनकी उम्र 65 से ज़्यादा है उन लोगों में उन्होंने ये टिके को अनुमती दे ही नहीं थी Oxford, Covishield को वो कह रहे थे कि 65 के नीचे ही दे दो उनका जो बड़ा डेता था वो अंडर 55 था अभी इंग्लेंड में रियल लाइफ के रिजल्स आये है और वो ऐसा कह रहे है वो तो उन्होंने 12 हपते बाद दूसरा डोस देते है लेकिन सिर्फ अभी पहले डोस की बात करेंगे जिनकी उमर 70 साल के है उन लोगों को एक टीका लगने के चार हपते बाद उनको 60 फीसद तक बहुत अच्छा प्रोटेक्शन मिल जाता है COVID से और जिन लोगों की उमर 80 साल है या 80 साल से उपर है उनको चार हपते बाद 70 फीसद 70 फीसद उनका करोना से प्रोटेक्शन होता है और जो 80 साल के लोग है अगर हम लोग 12 हपते रुख गए और दूसरा डोस देने के बाद अगर एफिकसी देख ली तो इट बिकम्स 89.9 फीसद मतलब अल्मोस्ट 90 परसें अल्मोस्ट लाइक फाइजर और मॉडर्नार आप सोच नहीं सकते यह कितने अच्छ नमबर है मैंने एक ट्वीट भेजा था इंजियन गवर्मेंट को मेरा ट्वीटर हंडल है अट डॉक्टर गोडसे गोडसे रवी 1 और यह तो 89 का नमबर मुझे कल पता नहीं था अब भी New York Times में आया है और मेरा ट्वीट इंडियन गवर्मेंट को ऐसा है वैक्सीन Oxford Covishil वैक्सीन इस 62 परसेंट इफेक्टिव इफ टू डोसे अर सेपरेटर बाइ फोर वीक्स it is 86% effective if two doses are separated by about 12 weeks so if you separate them you are going to get 20% more efficacy and 100% more doses can you believe it that we are asking Indian bureaucracy to delay and they are saying no अगर यापको tweet अच्छा लगे तो आप जरूर उसको आप retweet कीजिएगा भारत सरकार के तरफ ऐसे लाखों लोगों ने भेज़ दिया तो अच्छा रहेगा तो अभी क्या कर सकते हैं देखो herd immunity 40-45 फीसद तक रहेगी शायद ये 10-15% हमको मिल गया ना vaccination करके तो पूरे हो गया महामारी का अंत हो गया समझो लेकिन इस TK को अभी लगाना है जल्दी लगाना है और वो अगर ये पूरे dose मनलब वो मूवी में डायलोग था न वो कहता है आदे सिपाई इधर जाओ आदे उदर जाओ और बाकी मेरे पीछे आओ यहाँ पे हमने ऐसा किया तो आदे इधर जाएंगे आदे उदर जाएंगे और सौ सिपाई हमको वही कौस में हमारे पीछे मिल जाएंगे वो dose डबल हो जाएंगे न और दूसरा सब dose सभी लोगों को दे दिये तो दूसरा dose तो immediately available नहीं होगा एक मेने में तीन मेना लगेगा और उसका एफिकसी भी 20% से सोने पे सुआगा हो जागा 20% efficacy बढ़ जाएगा अभी आपको होगे तीन मेने बाद अगर dose नहीं मिला दूसरा तो क्या करेंगे हम लोग इंडियन है वैक्सिन इंडिया में बन रहा है कुछ ना कुछ जुगाड करके हम तो वो dose लाने वाले कुछ ना कुछ master stroke तो करने वाले यह हमको भी पता है यह आपको भी पता है और दुनिया को भी पता है और दूसरी बात यह है कि तब तक शायद दुनिया के जैसे अभी government कह रहे कि जो लोग covid से बरामद हुए है उनको शायद एक ही dose की जरुवत हो तो हमारी doses requirement suddenly half हो जाएगी और तब तक सबका protection भी हो जाएगा यह इंतजार है vaccine का दूसरे dose का उसमें ही बड़ा मजा है जितना ओं इंतजार बढ़ जाएगा ना हमारा आप efficacy बढ़ जाएगा नप पूछ जब से तेरा इंतजार कितना है कि जिन दिनों से मुझे तेरा इंतजार नहीं तेरा ही अक्स है इन अजनभी बहारों में जो की तेरे लब तेरे बाजू तेरा कनार नहीं तो यह इंतजार से हम लोग efficacy बढ़ा देंगे अभी हम लोग US में क्या बोलेंगे इंडिया को इंडिया ने तो बहुत अच्छा काम किया है लेकिन पर हंडर्ड पॉपिलेशन अगर vaccination देखा जाए तो इस्रेल इस अट 91.1 UA is 65.5 United Kingdom is 31.7 United States is 22.4 Canada का प्रदर्चन एकदम निराशा जनक रहा है 4.8 and India is still at 1 क्योंकि हमारी आबादी इतनी है तो हमको यह बहुत जल्दी से बढ़ाना है और इस भ्रम में नहीं रहना है कि हम बच चुके है वो ट्रक्स पे लिखा रहता है न बुरी नजर वाले तेरा मूग काला अभी समय आ गया है कि बुरी नजर वालों को चश्मा पहना देते है और उनको बता देते है भाई यह वैक्सिन पूरी दुनिया कह रही है यह वैक्सिन का दूसरा डोस है उसको डीले करो अगर आपको मेरा ट्वीट अच्छा लगे तो ट्वीट कर देना हम इस भ्रहम में ना रहे जैसा वो भवर होता है वो कमल दल में बंध है और सोच रहे कि सुबह होते ही में छूट जाओंगा और बहुत मौच करूँगा एश करूँगा रात्रिर गमिश्यति भविश्यति सुप्रभातम भास्वान देश्यति हसिश्यति पंक जश्री इत्थम विचंत यति कोश गते द्विरेफे हां हंत हंत नलिनिम गज उज्जहार हमारे उपर ये परिसिति ना आए देखो अमरिका से में मैं हमरिका से तो हम क्या कहेंगे वो कहते हैं ना शीशे के घर में रहने वाले लोक कपड़े बदला नहीं करते भारत ने बहुत अच्छा काम किया है और अच्छा करें दूसरा वैक्सीन का डोस दीले करें बहुत अच्छी न्यूज है डॉक्टर अवी गोड से